नमस्कार दुफतो नी नोटिफिकेशन आउट क्या गया है पावर ग्रीट कोर्पोरिशन आउप इंडिया लिमिटेट के तरब फे इंजिनियर ट्रेनी के पोस्ट के लिए दुफतो अगर आप इफ रिकुर्मेंट के बारे में डिटेल में जानना चाते हैं तो आप इफ वीडियो में एंडि तक बने रहिए फो देट आपको पता चल पाए कि इंजिनियर ट्रेनी के पोस्ट के लिए क्या कॉलिफिकेशन होनी चाहिए क्या एज लिमिट होनी चाहिए कोन फे कटेगरी के कंडिडियेट को कितना एज में रिलेक्सिशन दिया जायगा स्टिपेंट के अलावा और कौन-कौन फा बेनिफिट प्रभाइट किया जायगा और भी एट फेटरा चीज़ों को डिफकरफ करेंगे और दोफ्तो अगर आप इफ चैनल पे फर्स्ट आम विजिट के हैं तो आप इफ चैनल पे जुड़ जाएए और इफ वीडियो को अपने दोफ्तों को भी फेर कर दीजे फोर देट जब भी जोब से फमंदितनी नोटिफिकेशन आउट होगा तो इफ चैनल के मादेम फे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपके दोफ्तों को भी इफ रिक्रूमेंट के बारे में पता चल फके तो चलिए डिफकफन अस्तार्ट करते हैं पावर ग्रीट कोर्पोरेशन आउप इंडिया लिमिटेट इंडिया के विकिनफी डिटेल्स को देखते हैं तो अफ्तों इंजिनियर ट्रेनी इलेक्रिकल के लिए पावर ग्रीट में टोटल एक फो अटाइफ बेकिनफिश है जिसमें अन्रिजर्ब के लिए 40 रेगुलर विकिनफिश है और उन्हेफ बेकलोग विकिनफिश है OVFE NPL के लिए 26 रेगुलर विकिनफिश है और 4 बेकलोग विकिनफिश है FV Applicants के लिए 15 रेगुलर विकिनफिश है और 1 बेकलोग विकिनफिश है ST Applicants के लिए 9 रेगुलर विकिनफिश है और 2 विकिनफिश बेकलोग है EWF के लिए 10 वेकिन्फिस रेगूलर है 2 वेकिन्फिस बेकलोग है PWBD के लिए Total Fixed वेकिन्फिस है PTUIL में Total Follower वेकिन्फिस है Similarly आप कटेग्री वाइच देख लिए कि कौन फे कटेग्री के Candidates के लिए कितने वेकिन्फिस है Feeble में Power Grid में Total 85 वेकिन्फिस है के लिए किौन फे कर्डेग्री के Candidates के लिए कितने वेकिन्फिस है Electronics में Power Grid में Total 2 वेकिन्फिस है PTUIL में Total 4 वेकिन्फिस है Computer Finds ब्रांच में Power Grid में Total 6 वेकिन्फिस है 말़ी आप कटेग्री वाइच देख लिए Total वेकिन्पिस एक फोचोराफी है अब दोसको जानते हैं eligibility करेके लिए तो देखिए जिन candidates के पाफ 2023 का valid of core card होगा यह फारे difficulties में जो candidates qualify किये हैं gate को वो candidate fee if को apply करने के लिए eligible होगे age 18 से 18 वाल के बीच में होने चाहिए rate of birth देखिए दर्फगार उनेफ़ो 95 के बात का होने चाहिए official qualification full time BE या BTEC या BFE engineering में होने चाहिए with minimum 60% marks या equivalent PGPA होने चाहिए branch यहां फे देखिए electrical के लिए electrical या electrical power या फिर electrical and electronics या power system engineering या power engineering में होने चाहिए electronics के लिए familiarly आप देखिए अगर ये फारे branch में आप complete किये हैं तो आप electronics को apply करने के लिए eligible होंगे feeble में feeble engineering में BE या BTEC या BFE होने चाहिए computer finds के लिए यहां फे देख लिजिए computer finds या फिर computer engineering या फिर information technology में BE, BTEC या BFE engineering होने चाहिए ओके अब दोस्तों जाते हैं age relaxation तो देखिए OVFE NFL को 3 year तक का age में relaxation दिया जाएगा FVSD candidates को 5 year तक का age में relaxation दिया जाएगा PWBD candidates को 10 year तक का age में relaxation दिया जाएगा एक फर्विफ में एक डी एक फर्विफ में और रायोट्स के विक्टिम को इंडिया के डिरेक्टिप्स के अनुफार age में relaxation दिया जाएगा अब दुफ तो जानता है इस फर्विक्षन प्रोशेश को तो दिखे इफ में फर्विक्षन आप gate में जो marks of core किये हैं उफ का बेटीज 85% होगा, group discussion का बेटीज 3% होगा, personal interview का बेटीज 12% होगा तो यह 3 stage के तुरू आप फर्विक्षन ले फरकते हैं, gate के exam तो आप दे चुके हैं, अब देखिए आपको अगर फर्विक्ष किया जाता है तो आपको group discussion को clear करना होगा group discussion को clear करने के बाद personal interview होगा and then आपको collect कर लिया जाएगा, अब दुफ्तो, health के बारे में हैं आप मेंचिन किया गया है, तो आप if fight पे विजिट करके, आप check perfect हैं आप दुफ्तो, जानते हैं यह company safe and pegies को, दुफ्तो, देखिए ट्रेनिंग के दोरान आपको basic pay 40,000 दिया जाएगा, फातिफात idea, hra और basic pay का 12% perks provide किया जाएगा दुफ्तो, जेफिए हैं आप one year के training को complete करते हैं, आपको E2 का pay अफ्केल दिया जाएगा, जो कि इतना होगा, पजाफ अजार फे लेकरके, एक लाग फार्ट हजार तक, इसके अलावा आपको idea, hra, park, फिर यहां फे देखिए फिकते company, leased accommodation, पीएप, gratitude, pensions, leave, group inference, group personal accident, inference, medical pay utilities, et cetera, provide किया जाएगा, और दुफ्तो देखिए, अगर आप house building के loan के लिए apply करना चाहते हैं, मतलब if फर विफ में join करने के बाद, तो आपको four term, long term के लिए loan भी provide किया जाएगा, वो भी कम interest पर, अब दुफ्तो देखिए, इस बात को अध्यान फे फुने, देखिए, जेफ general, OBV, NFL, EWF, category के candidate पे, तो आप से five leg का bond का signature करवाया जाएगा, और उस bond में mention किया हुआ होगा, कि आपको कम फे कम, if company में, तीन फाल फर विफ देना है, अगर आप तीन फाल के पहले, if company को छोड़ के जाते हैं, resign करते हैं, तो आपको five leg रुपीफ पे करना होगा, ओके, और आप तीन फाल के बाद, if company पे resign करते हैं, तो आपको एक रुपिया भी pay नहीं करना होगा, familiar के FV, ST, PW, BD, candidates में भी apply होगा, बड़ते कि ये category के candidates को धाय लाग का bond में signature करवाया जाएगा, अगर ये फारे category के candidates, तीन फाल फे पहले, पर विफ को resign करते हैं, तो धाय लाग का amount pay करना होगा, ओके, तो दुफ्तों, अगर आप इसको apply करने के लिए, इंटरस्टेरे तभी आप apply करें, otherwise आपको ये compensation pay करना बढ़ सकता है, ओके, हाला कि आप इतना फ़ज़ा कमा लेंगे, अगर आप एक फाल, if service में काम करते हैं, तो इस फे कई ज़्यादा आप फज़ा क कमा लेंगे, ओके, अब दुफ्तों, देखते हैं application pay, तो देखिए, FVST, PWBD, ex-for-with-man, d-ex-for-with-man, candidates को, if application को apply करने के लिए, किसी भी तरगा payment नहीं करना होगा, और ये फारे, category के candidates को छोड़ करके, बाकि जितने भी category के candidates आते हैं, उन फा भी को 500 rupees pay करने होगे, इसका payment आप application को pay कर देते हैं, तो किफी भी circumference पर आप refund नहीं कर पाएंगे, तो आप application को तभी apply करें, जब आप इस फर-with में फर्द करना चाहते हो, otherwise आपका 500 rupees waste हो जाएगा, ओके, अब दुफ्तों, important dates को जानते हैं, कि कब फे आप application को apply कर सकते हैं, देखिए, आप application को बीफ 2023 के बीच में apply कर सकते हैं, eligibility, criteria का cut-up, date, दर्फगार 2023 है, तो I hope दुफ्तों, आपको if recruitment के बारे में clear हो गया होगा, फिर भी आपको किफी भीतरा का doubt रहता है, देना आप comment कीजिए, मैं आपके doubt को clear करने को कोफिफ करूँगा, और दुफ्तों, अगर आप if channel पर first time visit किये हैं क्योंकि जब भी जोप फे फर्मन दितनी notification आउट होगा, तो if channel के माधम फे आपको notification मिल जाएगा, और if video को अपने दौफ्तों को भी fair कर दिजी, for that आपकी दौफ्तों को भी if recruitment के बारे में पता चल पके, मिलते हैं next video में इफ इतरह के notification को ले करके, और दौफ्तों अगर आ आपको video के निचे description में मिल जाएगा, और फिर डारेक्ली आप इफ application को apply करकते हैं, तब तक लिए जाहिए, जय अबारत